चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं और इस बार हम केदानास जी जी की बनारस कविता पर आधारेत प्रश्णों के उत्तर करेंगे आपको एक सूचना भी देना चाहते हैं कि हमने कख्षा बारहेंवी के कोर्स में व्याकरन वाला जो हिस्सा है रस्चन अलंकारों वाला जो भाग है हिंदी साहित के इतिहास का जो भाग है इन सब को भी इन सब पर भी वीडियो बनाए तो आप हमारे धरुखा चैनल में उन्ह की कविता बनारस पर आधारित प्रश्णों के उत्तर तो प्रश्ण पहला है बनारस में वसंद का आगमन कैसे होता है और उसका क्या-क्या प्रभाव इस शहर पर पढ़ता है तो इसका उत्तर है कि बनारस में वसंद का आगमन अचानक होता है और वसंद के आगमन पर धूल के बवंडर उठने लगते हैं चारोर धूल छा जाती है लोगों के मोह में किरकराहट उत्पन होने लगती है पर यह बवंडर धूल मात्र का ही बवंडर नहीं है वह लहर तारा में जन्मे कभीर दास का और कभीर के विचारों का ववंडर भी है किरकराहट का दूसरा संदर भी है कि कभीर के पाखंड विरोधी विचार लोगों को नहीं स्वहाते उन्हें ग्रहंड करना उनके लिए सरल नहीं है और अब प्रश्ण दूसरा खाली कटोरों में वसंत का उतर्ना से क्या आशय है तो उत्तर है कि खाली कटोरों में वसंत का उतर्ना का आशय यह है कि भीक्षूं के कटोरे जो भीक्षा हीनता के चलते सूने पड़े हुए थे खाली पड़े हुए थे उनमें भीक्षा आने से ऐसा लगता है जैसे कटोरों में भी वसंतरितु आ रहे हों। वे भी आनंद का अभव करने लगते हैं और रोटी ही उनका वसंथ बन जाती है और अब प्रशन तीसरा बनारस की पूर्णता और रिक्चता को कवी ने किस प्रकार दिखाया है इसका उत्तर है बनारस की पूर्णता और रिक्षका को कभी ने इस प्रकार दिखाया है कि जैसे भिखारी का कटोरा भिख्षा के अभाव में खाली हो जाता है और उस भिख्षा मिल जाने पर भर जाता है इसी तरह ये शहर भी भरता है और खाली होता रहता है बनारस की रिक्ता को कभी मृत शरीरों के माध्यम से भी दिखाता है प्रति दिन बहुत से लोग बनारस से इसी तरह विदा होते हैं और बहुत सारे लोगों के भीर बनारस के प्रति अपनी धार्मिक आस्थाओं के कारण यहां आती है यहां आना जाना लगा रहता है और यही संसार का क्रम भी है संसार में भी लोग आते हैं और जाते हैं और अब प्रश्ण चोथा बनारस में धीरे धीरे क्या होता है धीरे धीरे से कभी इस शहर के बारे में क्या कहना चाहता है तो उतर है बनारस में धीरे धीरे बहुत सी चीज़े होती हैं जैसे धूल धीरे धीरे उड़ती है लोग धीरे धीरे चलते हैं मंदिरों के घंटे धीरे धीरे बचते हैं और यहां तक की शाम भी धीरे धीरे हुआ करती है अर्था हर शहर का एक अपना मिजाज होता है बनारस के मिजाज की यही खूबी है कि यहाँ सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता हुआ करता है धीरे धीरे से कभी शहर के बारे में यह कहना चाहता है कि अन्याधुनिक शहरों की तरह यहाँ पर भागम भाग नहीं है हाई तौबा नहीं है सहजता और पिनान है परिवर्तन और व्याकुलता का अभाव है प्रश्न पाच्वा धीरे धीरे होने की सामुहिक लए में क्या-क्या बन्धा है उत्तर है धीरे धीरे होने की सामुहिक लए में बन्धा है इस धीमेपन्ने पूरे शहर की गती को ही मंद बना दिया है वहां बदलाव की तीवरा कांगशा का अभाव है शहर लगभग जणता में चला गया है कभी उसे कुछ भी ना गिरने ना हिलने से अभिव्यक्त करते हैं इसी संदर में वे गंदा नाव और तुलसी डास की खणाओं की स्थिर्ता का भी युक्र करते हैं नाव का बंधा होना जड़ता को दर्शाता है नाव चलती है तो उसमें गती है पर नाव बंधी हुई है तो वह इस्थिर्ता का प्रतीक है तुल्सी दास की खड़ाओं का रखा होना कबीर के क्रांतिकारी विचारों की तुल्ना में तुल्सी दास के परंपराबादी विचारों की इस्थिर्ता को ही व्यक्त किया गया है और प्रश्चटवा हैं सई सांज में घुसने पर बनारस की किनकिन विशेष्टाओं का पता चलता है तो इसका उत्तर है जो विशेष्टाओं पता चलती हैं वह हैं पहला यहां मंदरों में होने वाली आरती के दीपकों से संपूर्ण वातावरण प्रकाष्वान होता हुआ दिखाई देता है दूसरा है बनारस ऐसे दिखता है कि वह आधा जल में है आधा मंत्र में है और आधा फूलों में है तीसरा है शम्षान में सवों में भी बनारस का हिस्सा नजर आता है बनारस का कुछ भाग नीन्द में होता है तो कुछ संक की ध्वन्यों में अपनी धार्मिक परंपराओं का निर्वाह करता हुआ और अब प्रश्र सात्वा बनारस शहर के लिए जो मानवी क्रियाएं इस कमिता में आई हैं उनका विंजनार्थ इसपस्ट कीजिए पुत्तर है बनारस शहर के लिए दो जगह पर मानवी क्रियाएं अभिलक्षित हुई हैं वे इस प्रकार हैं पहला और इस महान पुराने शहर की जीव किरकिराने लगती है यहां मानवी करण है तो इसी को हमको इसका जो विंजनार्थ है वो जानना है बिंजनार्थ है लहर तारा की दिशा से कबीर के क्रांती कारी विचारों की आने पर बनारस का यथा इस्थितिवादी समाज और सहजता महसूस करने लगता है और फिर दूसरा जो अंश है वो इस तरह है अपनी एक टांग पर खड़ा है यह शहर अपनी दूसरी टांग से बिलकुल बेखबर इसका विञ्जनार्थ है कि बनारस तुलसी दास की दास भक्ती में ही डूबा हुआ है वो एक कभीर की पाखंड विरोधी विचारधारा के प्रती पूर्ण तह उदासीन है प्रश्नाठ्वा शिल्प सौंदरिस पस्ट कीजिए का यह धीरे धीरे होना धीरे धीरे होने की सामुहिकले दुर्णता से बांधे है समूचे शहर को इसका शिल्प सौंदरि है शिल्प सौंदरिसे तातपर है कि कविता में जो काव्यात्मक्ता है उसकी बनावट है उसमें कौन सा सौंदरि दिखाई देता है धीरे धीरे होना में पुनुरुक्ती प्रकाश अलंकार है इन पंक्तियों में सहजता का सौंदर्य है धीमापन पूरे शहर के चारित्रिक विसेशता को बताते हुए कवी ने उसे एक ले में बंधा हुआ बताकर संगीत की भाशा में अभिव्यक्त किया है अगर ध्यान से देखो तो यह आधा है और आधा नहीं है इसका शिल्प संदर है कभी ने आधा होने और आधा नहीं होने के भाव को कविता में इस तरह प्रस्तुत किया है वेकाव शिल्प में चवतकार उत्पन करता है और गाहे अपनी एक टांग पर खड़ा है यह शहर इसमें सिल्प सोंदर है यहां पर मानवी करण अलंकार है विरोधा भास अलंकार है और एक मुहावरे का भी प्रयोग हुआ है एक टांग पर खड़े हो न चुमा कीजिए और इसमें प्रतिकात बगता भी है तो यह था केजाना से जी की प्रख्यात कविता बनारस पराधारित प्रश्णों के उत्रों वाला हिस्सा अगली बार हम उनकी दूसरी कविता की व्याख्या करेंगे और उसके प्रश्ण उत्तर करेंगे क्रप्या इससे शेयर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद